हलो फ्रेंड इस्टेडी विद कृष्णा चैनल में एक बार आपका फिर स्वागत है और मैं हूँ कृष्णा यादो फ्रेंड्स हम पढ़ रहे थे वालकेनों और वालकेनिक के जो बनने वाले इस्थर रूप हैं उन पे हमने चर्चा कर ली थी और आज का हमारा टॉपिक रहेगा सीजमी सिटी या भूकम तो भूकम क्या होता है भूम का कमपन यानि जब जमीन हिलने डुलने लगती है उसमें क कम्पन होने लगता है तो उसे कहा जाता है भूकम क्या क्या वजह हो सकती है एक सिंपि्ल और शरल परिभासा है भूम जब कापने लगती है ये अस्थल जो है कमपन होने लगता है तो उसे कहा जाता है भूकम्प और भूकम्प के क्या कारण हो सकते हैं में चीज हम इस पर बात करेंगे कि इसके कारण क्या है हमने आपको प्लेक टेक्टॉनिक में बताया था कि जो अस्थल खंड मारा होता है उसके नीचे दुरबलता मंडल है इस्थीनो स्फियर है तो कई कारण होते हैं भूकम्प के जैसे कि पहला कारण तो हो सकता है द्लेटें गति करती हैं जैसे कहीं फालट कसी ड्लेट तकरा रही है उसके नीचे जारी यह इससे क्या होता है इस से उर्जा जनरेट होती है और उस इनर्जी की वजे से क्या होता है कमपन होने लगता है उसे भूकम्प कहा जाता है तो यह तेक्टानिक हो गया दूसरा क्या हो सकता है ज्वाला मुखी से हो सकता है ज्वाला मुखी का जब उद्गार होता है तो उसकी वज़े से भी भूकम्प जनरेट हो सकता है तो वो ज्वाला मुखी उसका रीजन हो सकता है तीसरी चीज हो सकती है करतिम मानो जनित परमाडू परिच्छाड या इस प्रकार के जो बड़े-बड़े धमाकी करते हैं इसकी वज़े से भी धोकम्प जनरेट हो सकता है तो वो मानो जमित हो सकता है करतिम और एक कारण हो सकता है प्रतवी की आंतरिक क्रियाएं प्रतवी के अंदर जो आंतरिक क्रियाएं चल रही है एस्थीनो स्फियर मेंटल वगरा में उनकी वज़े से भी भोकम्प जनरेट होता है जैसे कि प्लेट के नीचे यहाँ पे एस्थीनो स्फियर भरा हुआ हुआ है जिसके अंदर रेडियो एक्ट्व एलिमेंट्स है उन र प्रत्यास्त उर्जा जनिएंट जने तोली जब यह मैगमा की समाहन तरंगे चलने लगते है उपर की तरफ प्लूम बनता है और ह 생 क्वा मेंट्य। उससे क्या होता है प्रत्या सूर्जा जनरेट होती है और वो इन प्लेटों को नीचे से धक्का देती है अगर ये प्लेट में कहीं दरार पड़ गई फाल्ट पड़ गया तो उससे भी भूकम्प जनरेट हो जाएगा या फिर जॉला मुखी बन जाएगा तब भी जमीन काप जाएगी अगर फाल्ट नहीं पड़ता है और जॉला मुखी भी नहीं जनरेट होता है तब भी इनके बल की वज़े से इन प्लेटों में क्या होगा कमपन उत्पन हो जाएगा उसे ही कहा जाएगा भूकम्प तो भूकम्प के कई कारण हो सकते हैं हमने देखा कि बिवर्तन की जो मुवमेंट होते हैं प्लेटों की गतियां जो होती है अभिसारी और अपसारी या संरच्छी उनसे भी भूकम्प उत्पन होते हैं ज्वाला मुखी के द्वारा भूकम्पन होते हैं और इसके अंतर जो रसाइनिक और फिजिकल एक्टिविटीज हो रही है प्रत्वी कुछ होते हैं कृतिम जो मनों से अपनी क्रिया विधिक के द्वारा उत्पन करता है परमार परिछन जैसे की इस तरह की घटनाओं को अंजाम दे करके भूकम्प उत्पन करता है तो यह भूकम्प के कुछ प्रमुख कारण हो सकते हैं अब जो हमारा मेन टॉपिक है वो है कि से समंधित जो चीजे हैं जैसे भूकम्प की तरंगे और भूकम्प कहा उत्पन होता है उसे क्या कहते हैं और इनका मापन कैसे किया जाता है तो देखे भूकम्पी तरंगे क्या है भूकम्पी तरंगे तो तीन प्रकार की तरंगे भूकम्प से जनरेट होती है जब भूकम्प का जनरेशन होता है प्रत्वी के अंदर देखे यहां पे अर्थ है हमारी यह धरातल पे कुछ गहराई में जैसे 50 किलोमीटर या 100 किलोमीटर या अधिक भी हो सकता है तो जिस अस्थान पे भूकम्प का कें DD बंता है यानि भूकम्प उत्पन होता है उससे कहा जाता है फोकस को क्या कहेंगे फोकस यहां से टीन प्रकार की तरंगे निकलती है पहली प्राथमिक प्रात्मिक तरंगे Primary Waves Primary Waves इनको P कहा जाता है P तरंगे दूसरी होती है दुतियक तरंगे secondary Waves इनको कहा जाता है S तरंगे और तीसरी होती है Long Waves या इनको कहा जाता है धरातली तरंगे धरातली तरंगे इनको long waves कहा जाता है या इनको love waves भी कहा जाता है love महोदय ने इनकी खोज की थी इनको symbol दिया जाता है ल तो तीन प्रकार की तरंगे हो गए पी एस और एल तीन प्रकार की तरंगे कहां पे उत्पन होंगी फोकस पे उत्पन होती है और वहां से यह चारो तरफ गती करती है चारो तरफ बढ़ती है तो यहां क्रश्ट है मेंटल है इसके उपर इन तरंगों का जो बढ़ने का गुण है वो सब का अलग-अलग होता है तो यह चारो तरफ गती हो सबसे नजदीक point धरातल पे उसी के हो जाती है और इसको कहा जाता है यहां पे सेंटर या भूकमप अधिकेंद्र से अधिकेंद्र पोधिक्र होता है उसे फोकस यहाइपोसेंटर कहा जाता है तो दो ये बिंदु बनते हैं, दोनों को उस्चल पूछे जाते हैं कि भूकम्प जहां से उत्पन होता है उसको कहते हैं हाइपो सेंटर या फोकस और सबसे पहले प्रतवी पर फोकस के ऊपर वह निकरतम स्थान जहां पे सबसे पहले भूकम्प की तरंगे महसूस की जाती है उसे कहा जाता है भूकम्प अधिकेंद्र या इपी सेंटर तो इपी सेंटर पे ये तीनों तरंगे पहुंचेंगी अब इन तरंगों में सबसे पहले पहुंचती है पी तरंगे इसलिए इनको कहा गया है प्राइमरी वेब्स पी तरंगे जो होती है पी तरंगे तीनों माध्यमों में चल सकती हैं ये सभी माध्यम में चल सकती है ठोस में द्रो में सभी में ठोस में भी चल सकती है और द्रो में भी चल सकती है इनकी गती सबसे तेज होती है इनकी तीब्रता सरवाधिक होती है देखिए इनकी जो तीब्रता है यानि कमपन करने की जो स्पीड है इनके कणों के कमपन की वो तीबरता सरवाधिक है और इनकी प्रकत क्या है यह प्रकार किस प्रकार की तरंगे है यह अनुदैर्ध तरंगे हैं अनुदैर्ध तरंगे जो प्राथमिक तरंगे हैं उनकी तीब्रता सरवाधिक होती है और ये अनुदैर्ध तरंगे क्या होती है जिन में कणों के कमपन करने की दिशा तरंग चलने की दिशा में ही होती है वो होती है अनुदैर्ध तरंगे जैसे ध्वनी तरंगे जैसे कि ध्वनी तरंगे जो होती है वो अनुदैर्ध है तरंगे कही जाती है तो ध्वनी उधारन दे सकते हैं साउंड वेब्स साउंड वेब्स साउंड वेब्स जो होती है पीर तरंगों के प्रकार की तरंगे हैं तो इनकी तीब्रत्या क्या हो गई सरवाधिक इनका प्रकार क्या है यह अनुदैर्धी तरंगों की प्रकार की हैं और यह सभी माध्यमों में चलती हैसी लिए यह तरंगे में चलेंगे 25 झैगे और कौर में वह चलेंगी और यहां और पहुंच यत कि उसके विप्री दिसावले स्थान की घया होती है इनकी जो तरंगे दैर्ध संवाइडा सTuक्राम कि यहां पर प्राथ्मिक तर्णगों की तीन चार चीजि होगी सभी कि दो कि माद्धेम में चल सकती है इनकी तीब्रता सबसे ज्यादा है यह अनुदैर्थ प्रकार की य haunted याणि जैसे कि सांड़ वेवस होती है और इनकी तरंग दैर्थ सबसे कम है जब तरंग दैर्ध सबसे कम होगी तो यह किसी भी स्थान को कम हिलाएंगी डुलाएंगी क्योंकि इनकी तरंगदैद कम है जैसे कि इस तरह से इनकी तरंगदैद कम होगी यानि इस तरह से रहती है और जिसकी तरंगदैद ज्यादा होगी वह इस तरह से दूर दूर इस तरह से आएंगी उनके बहुत ज्यादा होगी तो इ वो सबसे कम ये करेंगी, नुक्सान भी इनसे कम होगा, यानि जहां पे केवल पी तरंगे होंगी, वहां पे नुक्सान ना के बराबर होगा, तो इतनी चीजें पी तरंगे हैं, सभी माध्यम में चल सकती हैं, यानि थोस में, द्रोव में, गैस में सब में चल सकती हैं, तीब तरंग के लिल्ए नीरफ और अनुदायरदे तरंगे तरंगे और देखंगं के लेद किले करों का कमपन करने के जोम दिसा और दिसा तरंग्गर वह तहते हैं जो चलतते हैं दूसरी हमारी है एस थरंगे अब एस तरंगों की कौन से प्रमुख्लच ठड़ है वो देख लें त्यसे शाए है एस तरंगों में इनकी जो ती बर्दा हैर हुआ गो तीव движ़तब ञंड़ आपक 50 है इसले इनकी जो स्पीड होगी वोगि पी चम होगी यह निकी कि गहतिक यह referring शोगी वह भी पी से कम होगी और यह आप्रकार कौन सा है यह प्रकार है अनुपरस्त प्रकार की तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे हैं ये अनुप्रस्थ तरंगों का एक उधारण होता है जैसे प्रकास तरंगे लाइट वेप्स प्रकास की इनमें जो है कणों के कमपन करने की दिशा तरंग के चलने की दिशा के लंबवत होती है तो ये प्रकास तरंगों के प्रकार की तरंगे हैं और यह जो है केवल ठोस में चल सकती हैं और द्रव में नहीं चल सकती हैं द्रव में नहीं चलेंगी यह इसलिए यह तरंगे में जहां जहां द्रवस्थान है जैसे आउटर कोर में वहां यह पार नहीं कर पाएंगी यह कोर तक नहीं पहुंच पाएंगी यह मेंटल से ही विस इपी सेंटर पे तो पहुंचेंगी यहां लेकिन यह कोर को पार नहीं कर पाएंगी क्योंकि बीच में लुकिड इस्टेट में चल नहीं पाती हैं इसलिए तरंगे मोड़ जाएंगी इनकी गती दूसरी तरफ हो जाएगी और यह यहां नहीं पहुंच पाएंगी इसकेंडरी वेब कहा गया है सेटरी क्यों कि फोकस पें उत्पन होने के बाद में जो सेटरनगे जो उन्य यहां पे तरंगे यान सबसे पहले पहुंचेंगी गीड़ दूसके बाद येस पहूंचेंगी वह कि हो इसके बा openness न्हांप्रेश्ग अल तरंग कर यहना रंग या इसी लिए ये पी से थोड़ा खतरनाक हैं लेकिन ये भी ज्यादा नुकसान नहीं करती हैं एल तरंगे जो हैं लांग वेबिस ये केवल सतह पे चलती हैं केवल धरातल पर चलेंगी यानी यह धरातल पर चलेंगी यह ना बहुत लांग है इसलिए इनको long babes भी कहा जाता है इनकी तीबर्ता क्या है तीबर्ता सबसे कम है तीबर्ता सबसे कम है इसलिए इनकी speed भी सबसे कम होगी लेकिन इनकी जो तरंग दैर्ध है वो सर्वाधिक है सर्वाधिक है यानि ये भूम को बहुत तेजी तेजी से हिलाएंगी बहुत ज्यादा कमपन करेंगी इसी वज़े से सबसे ज्यादा नुकसान जो है वो यही तरंगे करेंगी सर्वाधिक नुकसान सबसे ज्यादा नुकसान करने वाली तरंगे कोंशी है एल वेब्स लांग वेब्स या धरात्री तरंगे तो इस प्रकार से तीन प्रकार की तरंगे जो है भूम्प से जनरेट होती है प्रैमिरी सेकेंडरी और लांग वेब्स अगर तीबरता क्या धार पे पूछा जाए तो primary की तीबरता सबसे ज़्यादा है secondary की उससे कम और long waves की सबसे कम अगर तरंग दैर्ध क्या धार पे पूछा जाए तो तरंग दैर्ध सबसे ज़्यादा होती है long waves की उससे कम secondary और सबसे कम primary की होती है नुक्सान सबसे जादा लांग वेब करेंगी इस प्रकार से तिनों प्रकार की तरंगों के लचछड़ा आप समझ गए होंगे इपी सेंटर क्या होता है इपी सेंटर वो अस्थान होता है जहां पर भोकंपी तरंगे सबसे पहले पहुंशती हैं या आप कह सकते हैं कि भोकंप का अनुभो जिस अस्थान पे सबसे जल्दी या सबसे पहले होता है वो इपी सेंटर कहलाता है और उसी के नीचे जहां पर भ भूकंप मूल या फोकस दो इस परकार से यह दो सब्लैंन और यह तीन प्रकार की टरंगे हैं अब हम देखते हैं कि भूकंप का मापन कैसे चाहिए रहते है're दो पैमाने ग्लीग में दोनों के भी स senhor में आप जान ले संचेफ में एक होता है मारकेली ओणा मैं Gonna यह नाम सुना ऑपने मरकेली इसचेल में और दूसरा है रिक्टर स्केल करें से तरी नुक्सान की तीव करतार नयां यह अनुभो कि आधार पर देह जाता है इसके द्वारा हम यह प्रदर्शित करते हैं कि भूकंप कितनी तीब्रता से नुक्सान करता है यानि आप कह सकते हैं कि भूकंप के प्रभाव की तीब्रता का अध्यन जो है वो मापन जो है वो मरकेली स्केल द्वारा किया जाता है और इसको जीरो से बारा डिजिट तक मापन जाता है इसे क्या करते हैं गोता है भूकमपीत तरंगो की ती वर्टा का मापन करता है यही मुख्य जो आप नियुजपेपर या नियुज चैनल पर आप सुनते हैμεं, कि इतने रिक्टरीव स्केलपे इतनी ती बप्रत थील भूकम्प आया है, चें प्रत थील भूकम्प पाया है मेरा है क्सेसी ty再ret का रिक्टर कर रिक्टर कर रिक्टरों पैमाने का कोई ग्याद भूकम नहीं है और ना तो आने की संभावना है क्योंकि एक डीजिट बढ़ने पर भूकम जो है वह वहुथ सक्तिसाली हो जाता है तो इस प्रकार से दो स्केल हो गए जिन से भूकम्प का मापन किया जाता है रिक्टर स्केल से भूकम्प की तरंगों की तीबरता और मारकेली स्केल से जो है भूकम्पी नुकसान की तीबरता का अध्यन किया जाता है एक सब दाता है सम सीजमिक लाइन सम भूकमपी रेखाएं सम भूकमपी रेखा आईसो सीजमिक लाइन क्या है जैसे कि किसी स्थान पर भूकमप उत्पन हुआ यहाँ पे ये इपी सेंटर है तो चारो तरफ जो है उसके भूकम्प की तीबरता फैलेगी चारो तरफ उसके जटके महसूस किये जाएंगे तो दो प्रकार के हो सकते हैं एक तो वहाँ पे जो तरंगों की तीबरता है वो रिक्टर इसकेल पे सब जगे बराबर होगी सबी जगे बराबर होगी जो ऐसा नहीं होगा कि इंडिया में भूकम पाया है और उसे अगर किसी दूसरे देश में चाइना में रखे सीस्मोग्राफ के द्वारा पढ़ा जाता है तो वहाँ पे रीडिंग कुछ और आ जाएगी जो सीस्मोग्राफ इंडिया का बताएगा कि यह साथ पैमाने का है वही चाइना का बताएगा कि यह साथ पैमाने का है ठीक है साथ रिक्टर इसकेल वह भी बताएगा और जापान में रखा हुआ सीस्मोग्राफ भी उसको सेबन ही रीडिंग करेगा तो जो सम भूकम्प की लाइन होती है जैसे कि जो तीवर्ता वहां पर एक समान तीवर्ता वाले जो छेत्र होते हैं भूकम्पी छेत्र के वो रेखाएं जो एक समान तीवर्ता वाले भूकम्पी छेत्रों को मिलाती है उनको आईसो सीजमिक लाइन कहा जाता है तो यहाँ पे सीस्मोग्राफ हमने एक सब्योकरा क्या है भूकंप का मापन करते हैं उस यंत्र को सीस्मोग्राफ कहा जाता है जो मापन है यह सीस्मो ग्राफ से किया जाता है सीस्मो ग्राफ एक सीस्मो मीटर होता है एक सीस्मो ग्राफ होता है सीस्मो ग्राफ जो होता है वो भूकम आटोमेटिक होता है वो भूकम आता है वैसे ही वो उसकी रीडिंग कर लेता है सीस्मो मीटर जो होता है वो बैग्यानिक साथ में रखत तो करते हैं वह सीजमोग्राफ अथूमेटर होता है जैसे भुकम पाता है वो उसको तुरंद पढ़ लेता है इस परकार से लिपारेस केल लाइन क्या है और सीष्मोग्राफ क्या है वह आप समझ गए होंगे भारत में कई ज 골ो miel चीइंक स्फापित कि यह यह सभी सेस्मोग्राफ जो है वो एक ही रीडिंग परदान करेंगे ऐसा नहीं है कि जो भूकंप के निकट में कोई सिस्मोग्राफ लगा होगा वो दूसरी रिडिंग बताएगा और किसी अनि देश में जो है अगर वो भूकंप मापी अंतर लगा होगा तो वो दूसरी रिडिंग बताएगा जो भूकंप की तीबरता है वो सभी जगे एक ही न आपके बताएगा हां यह जो भूकंप का नुकसान होता है उसकी अलग-अलग स्थानों पर जो है अलग-अलग तीबरता होती है वह एपी सेंटर के पास सरवाधिक होगी और जैसे जैसे हम दूर जाते जाएंगे तो वह नुकसान की जो तीबरता है वह कम होती जाएगी और एक परकार की तीबरता वाले जो अस्थानों को मिलाने वाली लाइन को कहा जाता है आई-सो सीजमिक लाइन इस परकार से भूकंप के विशाय में आपने जाना आप देख लेते हैं कि भूकंप की तरंग किस परकार से गति करती हैं यह हमारी अर्थ है और यहां पर फोकस प सबी तरंगे पहुंच गई एस पी और यहां से जो है इस तरह से एस तरंगे और पी तरंगे बढ़ती हैं यहां पर कोर है और इसके ओपर यह द्रविद छेतर है यहां भी जो एस तरंगे होगी वो इस द्रो को पार नहीं किरेंगी और यहीं से बिचलित हो जाएंगी इधर की तरफ यह कर्ब की रूप में एस और पी दोनों प्रकार की तरंगे जो है वो इस तरह से चलेंगी इधर जाएंगी इधर और इधर तो यहां पे एस तरंगे और पी बाद में आएंगी पी पहले आएंगी एस बाद में आएंगी लेकिन इसके बाद में यह लगभग आता है 105 डिग्री कि 105 डिग्री यह मैं आपको इंटर्नल इस्ट्रक्चर आपदार्थ वाले चैप्टर में डेटेल में पहले भी बता चुका हूं यहां पर रिवाइज कर दे रहा हूं कि यहां पर आपका जो कोड बनेगा यहां से 105 डिग्री इधर 105 डिग्री यह आपको कहीं कहीं 103 डिग्री सब्सक्राइब आपको लिखा मिल जाएगा दोनों सही हैं 103 डिग्री 105 डिग्री तक एस और पी दोनों तरंगे पहुंचती हैं इसके बाद अंदर द्रवित छेत्र होने की वज़े से तरल होने की वज़े से एस तरंगे इसके आगे नहीं जा पाती हैं वह यहीं से सब कि इस तरह से हैं और कुछ ऐसे छेत्र होंगे जहां पी तरंगे भी नहीं पहुंच पायेंगी क्योंकि पी तरंगें का gj जब डेनी ही चेंज हो जाएगी तरल छेत्र आजाएगा टो उनका मार्ग भी बदल जाएगा जैसे यह इस allí तो ऋजाएंगी है यह इधर को जा रहती है इसे हो जाएंगी तो यहान नहीं पहुंच पाएंगी कुछ एडीया ऐसा होगा जहाँ एस भी नहीं पहुंच पाएंगी तो वह कौन सा एड़िया घा 105 डिगरी जिर Τा और 145 डिगरी इढ़क तो यहां पे तरंगे नहीं होंगी इतने एरिया में यहां से यहां तक 105 365 आप कह सकते हैं मैं जो 105 से 105 वाला एरिया बनेगा यह तोटल यहां पे कौन सी तरंगे नहीं है यहां एस नहीं है एस तरंगे नहीं है पी तरंगे तो मिलेंगी यहां पर इतने में दोनों तरंगे नहीं मिल रही है देखे लेकिन यहां जो है केवल एस तरंगे नहीं मिलें पी हैं तो अब इनके नाम क्या है इनको कहा जाता है एस और पी तरंग छाया छेत्र इसको क्या कहेंगे हैं S3 6 Cincinnatimodern 1 को बताइए कि कहां नहीं मिलेंगी इसमें ल दरंगों का कोई छाय छेतर होगा नहीं ल टरंगे धरातलपे चलती हैं और वो सब जगें पूरे धरातलपे गति करती है इसलिए को इसलिए उनका कोई छाय छेतर नहीं होगा E Better Time सब जगेंं पहुचेंगी इस प्रकार से इपी सेंटर से जो है तरंगे चलती हैं सभी तरंगे अपने अपने प्रकति और गुड के आधार पे काम करती हैं P और S तरंगे दोनों जो है 105 डिगरी तक प्राप्त होती है इधर और उसके बाद S तरंगे प्राप्त नहीं होती हैं पी तरंगें भी कोर को पार करके एंटी पोड यानि विपरीत दिसा वाले स्थान तक पहुंच जाती हैं लेकिन कुछ ऐसे जगे हैं जहां पर पी तरंगें भी नहें पहुंच पाती हैं उसकी वज़े हैं मीडियम में अंतर जो है ठोस द्रव फिर ठोस इस मीडियम में अंतर कि वजहे से उनकी दिशा बदल जाती है और कुछ पी तरंगों का चाय छेतर भी बनता है तो इस प्रकार से भूकम्पी तरंगों की गती होती है तो आसा है भूकम्प के विशे में आपको इतनी बाते समझ में आ गई होगी और मिलते हैं अगले लेक्चर में जिसमें हम रॉक्स की बिसे में पढ़ेंगे जो एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है वहां से बहुत सारे कुश्चन्स आपके मेंस और प्रिलिम्स के बनते हैं तो चट्टानों की बिसे में हम अगली क्लास में अध्यन करेंगे धन्यवाद